सब्सक्राइब करेंगे कि बच्छे जब किसी डॉक्युमेंट को या फिर अपने नोट्स को क्या करना पड़ रहता है कि उनको पीडिये फॉर्मेट में सेंड करना रहता है तो कैसे आप कौन से एप्लिकेशन के तुरू आसानी से अपने मोबाई पीडिये बना सकते हैं और स और यहां पर इसको आप डाउनलोड कर देंगे तो यह किया हो जाएगा आपके सिस्टम मे जाएगा अपकी मोबाई मे जैसे कि application हमारे mobile में इस्टाल हो गया है मैं simply यहाँ पर open के उपर click करके आप application को open कर सकते है open करने के बाद आपको application का interface आपको दिखाई देगा तो यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको इसमें को setup करना रहता है आप directly इसको skip कर सकते हैं skip के उपर click करने के बाद यह आपको permission मंगेगा तो हम यहाँ पर इसको allow करना पड़ेगा क्योंकि हमको क्या करना है कि जब भी PDF जो बनाना है हमारे जो gallery है वहीं से हमको बनाना रहेगा तो यहाँ पर देखे बहुंच शारे option आपको मिल जाते हैं अगर आपके कोई PDF में password लगा हुआ है उसको अभी आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं PDF के उपर password लगाना है तो वह भी कर सकते हैं तो यहाँ पर बहुंच सारे option मिल जाते हैं image को PDF में convert करना PDF को image करने का भी option मिल जाता है तो एक ऐसा application है जहाँ पर सारे function आपको PDF से related यहाँ पर apply किया जा सकता है हमको अभी क्या करने image to PDF तो अगर आपके mobile में जो image है उसको अगर आपको PDF बनाने को कर सकते नहीं है तो आप इसमें यहाँ से image भी आप ले सकते हैं तो चलिए मैं यहाँ पर click करता हूँ image to PDF जैसी मैं image to PDF करता हूँ एड़र्टाइजमेंट आएगा simply आप इसको close कर सकते हैं फिर उसके बाद select image select image के उपर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर select image के उपर simply click कर देते हैं अगर image आपके mobile के gallery में हैं तो यहीं से आप ले सकते हैं इसको मैं okay कर दिया वैसी आप क्या करोगे second page का अगर आपको लेना है तो यहाँ पर select image में चले जाएंगे फिर इसके बाद फिर camera में चले जाएंगे यहाँ से आप क्या करोगे फिर photo ले लेंगे तो यह page number 2 हुआ then okay कर देंगे फिर वैसी आप क्या कर लो कि 3 pages suppose हमको बनाना है तो 3 pages का आप क्या कर लेंगे यहाँ पर camera से photo ले लिए यह 3rd page है तो यह मैं 3rd page का भी photo ले लिया तो इस तरीके से मैंने 3 pages यहाँ पर photo ले लिया आपको क्या करना है select image में जाना है और वो 3 photo आपके सबसे पहले यहाँ पर top में आ जाएंगे उस photo का आपको select कर देंगे 1, 2 & 3 then उसके बाद apply के उपर click कर देंगे apply के उपर click करने के बाद यहाँ पर click करने के बाद यहाँ पर simply क्या करना है create PDF के उपर click कर देंगा आपको इस PDF का name देगा आप चाहो तो यहाँ से change कर सकते है मैं इसी name में रहने देता हूं then okay क्लिक कर देता हूं okay क्लिक करने के बाद कुछ समय में देखे PDF convert भी हो जाएगा आप चाहो तो यहाँ पर view PDF के उपर click करके आप PDF को देख भी सकते यह PDF हमारे direct gallery में save हो जाएगा तो यहाँ पर page number one then उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा page number two then यहाँ पर page number three तो इस तरीके से हमने तीन page का video बना लिया है आप इसको किसी को भी send कर सकते है तो अभी के लिए बस इतना ही मिलते है next video